Hello dear students welcome back to YB Biology classes आजकि जो हमारी kclass है वो रहेगी plasmodium की life cycle के बारे में mainly हम plasmodium wivax के बारे में बात करें गे plasmodium से related इसकी जो systematic position है habitat distribution है और कौन-कौन से मतलब इसकी जो species मिलती है human के अंदर वो सारे बाते हम previous वीडियो के अंदर कर चुके हैं जो की part 1 करके डाला हुआ है जो अब इस part 2 के अंदर हमारा main focus रहेगा वो रहेगा sporogoid के structure के उपर और जो life cycle है plasmodium की in mosquito, female anaphylis and in man तो इसे हम दो phase के अंदर पढ़ते हैं ये digenetic होती है इसकी life cycle की digenetic मेनी two host के अंदर complete होती है life cycle की एक host अगर present है for example सिरफ man present है या फिर हम human बोल दें human present है तो जो complete life cycle है उसे करने के लिए mosquito के उपर भी plasmodium dependent है अगर plasmodium को mosquito नहीं मिलेगा तो life cycle complete नहीं हो पाएगी अगर man भी नहीं मिलेगा तो भी उसकी life cycle complete नहीं हो पाएगी यह जो diagram है आपको इसी तरीके से बिलकुल थोड़ा सा colored form में अपने exam में बना के आना है और अगर question paper में यह mention है question में कि आपको सरफ describe करनी है life cycle in case of mosquito तो आप सरफ mosquito कि जो यह उपर वाला portion है यह सरफ इसे ही describe करेंगे और अगर कहें कि life cycle in man तो जो इनीचे वाला portion है यह वाला आपको describe करना है अगर कहें कि describe complete life cycle of plasmodium तो आपको यह complete diagram बना के आना है और इसका complete explanation जो भी आपने इस diagram में बनाया है वो complete theory की form में भी लिखेंगे तो चलिए start करते हैं life cycle in man sporogoid से जो sporogoid है उसकी development उसकी formation होती है stomach wall in plasmodium stomach wall of mosquito mosquito female anaphylis की बात हम करते है यहाँ पर यह slivery gland है slivery gland के अंदर जो इस sporogoid है वो sporogoid यहाँ पर store किये जाते हैं slivery gland में और जब एक किसी healthy person को mosquito जाके bite करता है तो उसके proboscis के थुरू जब वो blood को सक करेगा तो इस slivery gland के अंदर anticoagulants भी present होते हैं और इन anticoagulant को जब release किया जाता है तो anticoagulant के साथ इस sporogoid भी जो healthy person है healthy human है उसके अंदर release कर दिये जाते हैं यह जो sporogoid है यह sporogoid blood stream में एंटर होते हैं और यह ढूंडते हैं liver को liver cell की जो पैरंक लिवर पैरंकाइमेटर सेल है उनके अंदर यह जाके invade करेंगे जो sporogoid है उसका diagram कुछ ही स्थरीके का दिखता है अभी हम इसके बारे में बात करेंगे इसका जो electron microscopic view है वो हम देखेंगे sporogoid का जो जो liver cell है उसके अंदर यह enter करेगा वहां जाके अपनी पूरी growth करेगा खाएगा पीएगा मोज करेगा अपना weight बढ़ाएगा मोटा ताज्या होगा और वहां पर जाके अपनी identity को change कर लेगा जब इसने इसमें liver cell में entry की थी तो उसका नाम क्या था sporogoid लेकिन जैसे ही वो cell के अंदर गुसा वहां खाया पिया तो उसने अपना नाम change कर लिया उसने नाम अपना क्या रख लिया crypto joint और यह जब अपनी पूरी growth कर लेगा तो उसके बाद में यह a sexually production करेगा multiplication करेगा और अपने नंबर को यहां बढ़ाएगा यहां इसने अपने नंबर बढ़ा लिये और लिवर सेल अब सहन नहीं कर सकती इसके इतने जादा नंबर को और वो फट जाएगी वो ब्रस्ट हो जाएगी और उसके ब्रस्ट होने की वजए से जो अब यह release होंगे इनको हम नाम देंगे crypto miro joits अभी तक यह क्या थे crypto joint और अब यह क्या है crypto miro joint और crypto miro joint में भी जो crypto miro joint cell में एक बार life cycle दुबारा से complete करने के बाद RBC में एंटर होगा उसे हम नाम देंगे micro miro joint crypto joint तो दो तरीके के यहां से crypto miro joint release होते है macro meta crypto joint and micro meta crypto joint जब यह enter होगा तो इसका नाम है micro meta crypto joint फर्दर यह जो micro meta crypto joint यह अपने नमबर को बढ़ाएगा नमबर बढ़ाने के बाद वो ही lever cell को यह ब्रस्ट करेगा और अब इसका नाम क्या हो गया micro meta crypto miro joint अभी तक यह क्या था micro meta crypto joint देखो जो इसके नाम है हम वो नाम एक बार फिर से देखते हैं कि जब यह लीवर सेल में एंटर किया था तो यह था sporogoid हमाली बोडी में एंटर किया तो sporogoid की form में किया देन crypto joint में convert हुआ then crypto mirror joint में convert हुआ उसके बाद कोन आया micrometa crypto joint and then micrometa crypto mirror joint यह नाम आपको ध्यान से याद रखने हैं और अब यह भार release किये गए हैं अब यह जाकर infect करेंगे RBC को यह RBC को अब यह जाकर infect करेंगे यह सीधा यहां से भी infection हो सकता है RBC का और एक cycle फिर से repeat करने के बाद भी यह infection हो सकता है RBC का तो जो यह पहली cycle थी इसको नाम दिया जाता है pre erythrocytic sysogoni और जो दूसरी cycle थी उसको नाम दिया जाता है exo erythrocytic sysogoni जो erythrocyte word है वो RBC के लिए use हम करते हैं तो यह जो हम बता रहे हैं हम बता रहे हैं sysogoni in liver of man कि human के जो liver है उसके अंदर हमने अभी तक यह सारी चीज़े पढ़ी है यह नाम हमने liver cell के अंदर पढ़े हैं जैसे ही यह RBC को infect करेगा RBC को infect करने के बाद में यह क्या करेगा एक ring like foam बनाएगा कि सारे cytoplasm को periphery पिकर देगा और अंदर से बीच में से खाली हो जाएगा इस stage को हम बोलते हैं sygnet ring stage और जो यह form बनी है इसको नाम दिया जाता है यंग trophogoid जो यह sygnet ring stage है यह further convert होती है amoeboid stage के अंदर और यहाँ पर यह हर चीज़ को digest कर देगा जो hemo globin है RBC का सिरफ वो digest नहीं होगा और वो hemo join granule की form में यहाँ पर store किया जाएगा इसकी जो shape है वो amoeba के जैसे दिखती है और amoeboid shape होने की वज़े से stage का क्या नाम रखा हमने amoeboid stage नाम रखा फिर फर्दर यहाँ पर यह nuclear division चलेंगे size zone के अंदर इसका नाम अब हम size zone रख देंगे इसके अंदर nuclear division चलेंगे free nuclear division चलेंगे और यहाँ पर कुछ यह skiff nurse dot present होते है nuclear division होने के बाद में cytokinesis होगी और अब इन्हें नाम दिया जाएगा mirror joint या फिर size zone joints mirror joint इसका नाम आप याद रखे mirror joint इने कहा जाएगा और यहाँ पर यह hemato joint granules present है यह जो यह cycle चली है इसको हम बोलते है size zone, RBC या फिर erythrocytic cycle नाम दिया जाता है यहाँ पर यह mirror joint का number इतना बढ़ जाएगा कि यह breast होगा RBC breast होगी और यहाँ से यह release कर दिये जाएगे mirror joint mirror joint reinfection cause करता है RBC का दूसरी RBC को जाके invert करेगा वहाँ पर यह फरदर infection cause करेगा और यहाँ पर यह mirror joints हैं यह mirror joint जाके दूसरी RBC को जो infect करेंगे यह एक तो यह reinfection cause कर सकते हैं और दूसरे यह खुद को macrogametocyte and micro gametocyte में convert करेंगे macrogametocyte female और micro gametocyte कोन होता है male gamet होता है फरदर यह यहाँ पर enter किया है यहाँ पर इसने यह cell की पूरी अपनी shape ले ली growth कर ली और यह हमारे blood के अंदर present है जब mosquito bite करने आएगा और वो blood को सक करेगा तो blood के through ही वो क्या कर लेगा इन gametocyte को अपनी body में enter करवाएगा यह gametocyte जाके इसके gamet इसके stomach के अंदर release के जाते हैं यहाँ की कानी हम पढ़ेंगे लेकिन यहाँ पर दो host की जरूरत क्यों पढ़ी यह समझने वाली बात है देखो जो sporo joint है वो कहाँ है slivery gland of man के अंदर present है लेकिन slivery gland में mosquito के अंदर present है mosquito के अंदर जो इस poro joint है इसकी further development नहीं हो सकती क्योंकि mosquito कैसा है यह है cold blooded और हम कैसे हैं हम है warm blooded तो इस poro joint को develop होने के लिए high temperature की जरूरत पढ़ती है इसलिए उसे अपनी life cycle को complete करने के लिए एक ऐसे organism की जरूरत है जो warm blooded हो जिसका body temperature high हो और mosquito का body temperature high है नहीं वो cold blooded है इसलिए human के अंदर ही से enter करना पढ़ता है अपनी इस life cycle को complete करने के लिए फिर जो यह erythrocytic cycle चलती है इसमें जो हमने hemojoin granules की बात की यह जो hemojoin granules है यह hemojoin granules जब release होंगे उस time पे fever आएगा तो जब fever आएगा तो malaria में जब भी fever आता है इसका मतलब कोई RBC ब्रस्ट हुई है और उससे hemojoin granules release हुए है यह जो hemojoin granules है इनके release होते ही body में fever आएगा और फर्दर जो यह micro gametocyte है यह अपना development human के अंदर complete नहीं कर सकती क्योंकि इन्हें चाहिए low temperature लो body temperature चाहिए इन्हें develop होने के लिए इसलिए यह human के अंदर develop नहीं कर सकती इन्हें further अपनी development को complete करने के लिए enter करना पड़ता है mosquito के अंदर तो इसी वज़े से यह mosquito के अंदर enter करती है क्योंकि इन्हें अपने development के लिए कम body temperature चाहिए then जब ये mosquito के stomach में enter करेंगी तो वहाँ पर जो इनका gastric juice है वो gastric juice हार एक RBC के हार एक component को हार एक जो भी plasma गया है जितने भी factor गए है blood के थुरू उन सब को digest कर दिया जाएगा सिवाए macro gametocyte को and micro gametocyte के ये जो macro gametocyte है micro gametocyte है ये क्या करेंगी इन से फर्दर gamets बनाएंगी macro gamet बनाएंगी and micro gamet बनाएंगी जो micro gametocyte है वो micro gamet बनाएगी वो पहले क्या करेंगी कि nucleus को divide करेंगी फिर नुकलियस को periphery पे बेज़ जेगी और उनके साथ में कुछ इस तरीके का ऐसे ये tail-like से structure, flagellum-like से structure बनाते हैं और इस complete structure को नाम दिया जाता है ex-flagellation, इसको नाम दिया जाता है ex-flagellation, ये important term है ex-flagellation फिर ये structure दिखाई दे रहा है ex-flagellation के जो ये इस तरीके से arm निकली हुई है इन्हें नाम दिया जाता है micro gamet या sperm जो macro gametocyte है वो form करती है एक polar body की और एक ovum की form करेगी और जो ovum है वो cone of reception को भार की और निकालेगा और वहाँ से जो sperm है वो enter करेगा ovum के साथ जब sperm fuse करता है ये सारी process stomach के अंदर हो रही है तो फिर further gigot की formation होगी जो gigot है वो यहाँ पे non motile structure है लेकिन gigot को move करना पड़ेगा जो stomach की wall है उसके अंदर enter करने के लिए तो जो gigot है वो convert होता है ukinete में ऐसा elongated सा structure और थोड़ा सा elongated है ये और motile structure है ये gigot non motile है जो ukinete है वो कैसा है वो motile structure है तो ukinete में convert होगा ukinete अंदर इस stomach wall है ये पूरा stomach wall है इस stomach wall के अंदर enter करेगा enter करने के बाद ये अपने चारों और एक cyst wall बनाएगा और cyst wall बनाके इसका अब नाम क्या होगा ucist ये ucist grow करेगा इसकी growth होगी ये mature ucist होगा mature होने के बाद इससे sporojoids release के जाएंगे इसके अंदर ये sporojoids ये develop कर रहे हैं इतना जादा number हो जाएगा कि ये ucist को breast कर देगा और फिर release होंगे slivery gland के अंदर आएंगे और फर्दर ये sporojoid man के अंदर enter करते हैं यहाँ पर जो ये sporoogony चलती है ये जो spores की form में ये जो sporojoid बनते हैं ये है asexual cycle in the stomach wall of mosquito और जहाँ पर ये gamete बने fertilization वा जाएगाट बना यहाँ पर इसे बोलते है gamogony इसको क्या बोलते है sporogony इसको बोलते है gamogony और जो gamogony है उसके अंदर sexual cycle चलती है stomach of mosquito के अंदर तो ये सारी चीज़ें हमें याद रखनी है कि यहां से slivery gland में sporojoid आएंगे sporojoid किस के अंदर जाएंगे human के अंदर infection होगा तो ये infective body की तरह काम करते है sporojoid sporojoid liver cell के अंदर जाएंगे पहले और वो liver cell के अंदर cryptojoid, metacryptojoid, micro metacryptojoid, micro metacryptojoid, micro metacryptojoid, micro metacryptojoid में convert होंगे RBC को infect करेंगे ये पूरी size होगो नहीं RBC चलेगी पहले signant ring stage, amoeboid stage, then nuclear division होगा, mirror joid बनेंगे वो reinfection करेंगे वो दूसरी RBC में गुसके macro and micro gametocyte बनाएंगे, ये फर्दर stomach में जाएंगे, stomach में ये हर चीज को digest कर दिया जाता है, सिवाए इने gametocyte को छोड़ के, फर्दर यहाँ पर sexual cycle चलेगी, ukinite की formation होगी, and then ये पूरी जो growth phase चलेगा, sporojoid की formation and development होगी, ऐसी ये डिट्टो, ऐसी की ऐसी color आपको पूरी ये life cycle plasmodium vivax की बनाके आनी है exam में, और ये BSC first Sam के लिए है, जो Geology first का paper है, उसके लिए, और ये exam में ये question आता ही आता है, ये fix type का question है, इसलिए मैंने ये थोड़ा सा emphasize करके, पूरा ही से explain करवाया है, और सबसे पहले, जो ये life cycle है, आपको ये draw करनी है, ये life cycle से ही number मिलेंगे, fact जितनी अच्छे तरीके से life cycle पूरी बनी हुई होगी, तो आठ में से, और फिर इसे जो यहाँ पर चीज़े मैंने explain की है, उसी तरीके से ये सारी complete life cycle आपको theory की form में explain करनी है, जादा time इसमें नहीं लगाना है, time आपको अपना main ये life cycle को draw करने में लगाना है, then theory वो ही 2-3 page में enough रहेगी, इसके बारे में theory लिख देंगे, main life cycle है, मैं बार बार कहा रही हूँ कि जो main है, वो इसकी life cycle है, life cycle को आप अच्छे से बनाएं, ढंक से बनाएं, और जितनी perfect life cycle होगी, उतने perfect ही आपको number मिलेंगे, अब हम बात करते हैं, sporo joint के बारे में, तो I hope आपको ये ज grow कर ले life cycle को, बिल्कुल perfect way में, एक एक step को अच्छे से बनाएं, कम से कम दो तीन बार इसकी practice करें, अलग-अलग color का use करें, थोड़ा सा अच्छा सा attractive दिखना चाहिए, और एक एक stage अच्छे से समझ में आनी चाहिए, ये है sporo joint का structure, तो इस sporo joint के structure के अंदर, कौन-कौन सी चीज़े हमें दिखाई दे रही हैं, ये apical cap है, यहाँ पर ये उपर वाला जो reason है, वो apical cap है, और जो ही इस तरीके से brown से ये structure दिख रही है, ये है microtubule of pellicle, ये paired organelles है, nucleus है, और उपर ये भार आउटर covering है, वो pellicle की है, ये convolated tubule present है, mitochondria है और cytoplasm है, ये है structure sporo joint का, तो आपको साथ भी ये sporo joint का structure भी draw करना है, ये है complete life cycle of plasmodium, thank you for watching my videos,